हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फ़ैन साफ़ करने का तरीका, जो कि बहुत ही इजी और सिंपल तरीका है। दीपावली का त्यौहार आ गया है, ऐसे में सभी के घरों में साफ़ सफाइयाँ स्टार्ट हो जाती है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है फ़ैन साफ़ करने की। जब भी घर पे मतलब हस्बैंड लोग रहते हैं, हम उन्हें ही साफ़ करने बोलते हैं। तो अब आपको हस्बैंड को नहीं बोलना पड़ेगा, आप खुद भी साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, सच मानिए।
फ़ैन को साफ़ करने के लिए बहुत से लोग जाला झाड़ू झाड़ू का यूज़ करते हैं, जिससे कि उसका जो फ़ैन का डस्ट है पूरे घर भर फैलता है। उसके साथ साथ अगर बेड के ऊपर फ़ैन है तो बेड के ऊपर भी मतलब डस्ट आ जाता है। तो ये सब चीज़ों की दिक्कत ना हो, इसके लिए मैं बहुत ही बेस्ट तरीका लाई हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे टेबल ले लेंगे बड़ा सा, थोड़ा ऊंचा टेबल ले लीजिएगा ताकि आप खड़े हों तो फ़ैन में हाथ टच हो जाए। और साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पे पिलो कवर का यूज़ किया है, कोई भी पुराना सा पिलो कवर हो उसको आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा रही हूँ। आप सोच रहे होंगे ना कि इतना गंदा फ़ैन कौन रखता है भाई, तो सच में इतना गंदा तो कोई रखता नहीं है, बट मुझे थोड़ा सा वीडियो बनाना था इसलिए मैंने इसे थोड़ा गंदा ही होने दिया। और ये जो काला सा दिख रहा है ना, ये क्या हुआ था, हवन करे थे इस वजह से थोड़ा सा काला हो गया। और वैसे भी गर्मी में जब फ़ैन चलते हैं तो डस्ट पकड़ते ही हैं, तो ये इस कारण से थोड़ा सा काला दिख रहा है। तो चलिए इसको बहुत ही आसान तरीके से साफ़ करेंगे, बहुत इजी से साफ़ हो जाएगा, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके पहले भी मैंने वीडियो डाला है फ़ैन का, वो भी काफ़ी लोगों ने पसंद किया है। तो जो भी तरीका अगर आपको पसंद आता है फ्रेंड्स तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो पिलो कवर है ना, इसको कुछ इस तरह से, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इस तरह से कवर को पंखुड़ी के ऊपर डाल रही हूँ और जहाँ तक डस्ट है वहाँ तक आपको ले जाना है और दोनों हाथों की हेल्प से डस्ट को खींचना है अपनी तरफ। तो इससे क्या होगा कि जो डस्ट है कवर के अंदर आ जाएगा पिलो कवर के, तो और नीचे भी नहीं गिरेगा और आपका फ्लोर भी गंदा नहीं होगा, चादर भी गंदा नहीं होगा अगर बेड के ऊपर फ़ैन रखा हुआ है तो। देखिए कितना इजीली निकल रहा है, इसमें कितनी मोटी सी लेयर जमी हुई थी, ये पूरी तरह से निकल चुकी है। एक बार में साफ़ नहीं होगा, दूसरी बार में हम इसे और एक बार डाल करके अच्छी तरह से पोंछ लेंगे पहले तो। उसके बाद में इसे अच्छी तरह से क्लीन कैसे करना है आगे मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए इस तरह से यहाँ पे सभी पंखुड़ियों को साफ़ कर लेंगे फ़ैन की। तो देखिए यहाँ पे बहुत ही इजी तरीका है ये, मुझे बहुत अच्छा लगा ये साफ़ करना। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दोनों पंखुड़ियों को साफ़ कर लिया है एक बार में और दूसरी बार में फिर से कर लूँगी, बट ये तीसरी वाली है, इसको भी हम पहले तो साफ़ कर लेंगे, उसके बाद में एक साथ अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ इसमें कितना सारा डस्ट निकला है। देखिए अंदर ही बहुत सारा डस्ट है।
अब इसको एक बार फिर से हम इस तरह से रगड़ लेंगे साफ़ कपड़े से थोड़ा सा। तो इस तरह से हम ड्राई कपड़े से अच्छी तरह से इसे पहले तो रगड़ लेंगे, उसके बाद में फिर आगे का प्रोसेस करेंगे ताकि हमारा जो फ़ैन है ना थोड़ा सा अच्छा सा शाइन करने लगे। तो मैं यहाँ पे कोई दूसरी चीज़ों का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगी, सिर्फ मैं यहाँ पे हल्का सा कपड़े को गीला कर लूँगी एक साइड में और एक साइड थोड़ा सा ड्राई रखूँगी। तो मैंने आधे कपड़े को गीला कर लिया है, आधे को मैंने ड्राई रखा है। अगर आपको डर लग रहा है तो स्विच ऑफ कर दीजिएगा और स्विच ऑफ करके आप साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने कपड़े को एक साइड गीला किया था और एक साइड ड्राई रखा था, तो गीले कपड़े से पहले मैं पंखुड़ी के ऊपर अच्छी तरह से पहले पानी से पोंछ लूँगी। उसके बाद में जब ये पोंछ कर हो जाए उसके बाद हम ड्राई कपड़े से अच्छी तरह से इसे पोंछ लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से शाइन करने लगेगा। आपने देखा यहाँ पे मैंने कोई चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया है यहाँ पे, और पानी बस हमने थोड़ा सा यूज़ किया है, हल्का सा कपड़े में गीला करके बस इतना ही करा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ़ैन एकदम से चमकने लगा है, न्यू दिखने लगा है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको मेरा आज का वीडियो? पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। Thanks for watching my video. मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट रेसिपी के।